नमस्कार दोस्तों, SSC GD constable 2018 को लेकर एक बड़ी अपडेट आ चुकी है। क्या मेडिकल फिट सभी कैंडिडेटों को भर्ती होने का मौका एसएससी की तरफ से दिया जाएगा? क्या पीएमओ के दो पीएमओ को जो लिखी गई चिट्ठी है उसका क्या रिप्लाई है? आखिर गृह मंत्रालय ने क्या कहा है? लाखों की संख्या में वैकेंसी खाली पड़ी है और वैकेंसी है उतने से जितनी आपकी वैकेंसी खाली पड़ी है उससे मात्र आधे ही कैंडिडेट मेडिकल फिट है, क्योंकि यहाँ पर वैकेंसी ऑलरेडी साठ हजार आपकी जो SSC GD 2018 के थ्रू है और लाख से ज़्यादा वैकेंसी और खाली पड़ी इसको छोड़ने के बाद में। तो यहाँ पर अगर बात करें तो एक लाख सत्तर हज़ार या अस्सी हज़ार के लगभग वैकेंसी खाली पड़ी है। और यहाँ पर मेडिकली फिट की बात करें तो लगभग पिचासी हज़ार के लगभग ऐसे कैंडिडेट होंगे, पिचासी से नब्बे जो मेडिकली फिट यहाँ पर होने वाले। इन सबको देखते हुए यहाँ पर रणवीर सिंह जी के द्वारा ट्वीट किया गया है और उसका क्या जवाब आया है सारी जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने वाले हैं। वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला, आप वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा, साथ में वीडियो को लाइक कर दे और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको SSC GD constable 2018 से रिलेटेड हर प्रकार की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बता दें कि आप कौन से राज्य से बिलोंग करते हो और कितने नंबर आपके बन रहे हैं। तो चलो दोस्तों देखते हैं सारी जानकारी। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो ये एसएससी का एसएससी 2018 की भर्ती के अभ्यर्थियों का कैंडिडेटों का एक पेज है जिसमें यहाँ पर ट्वीट किया गया दोस्तों यहाँ पर रणवीर सिंह के द्वारा वॉइस ऑफ अर्ध सैनिक बल। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ज्वाइन जो all medical fit candidate SSC GD 2018 कुछ ऐसा लिखा हुआ है जिसमें साफ साफ बताया गया रणवीर सिंह जी के द्वारा कि वैकेंसी है वो साठ हजार है, जबकि मेडिकली फिट कैंडिडेट है वो पिचासी हजार के लगभग बताया है, जबकि खाली पदों की बात करें तो एक लाख से ज्यादा पद खाली पड़े। वहीं एक बटा तीन उम्मीदवारों की उम्र हो गई है पार, जिनमें से जो आपके मेडिकल फिट है उनमें से एक बटा तीन कैंडिडेट ऐसे बताए जा रहे हैं। साठ के एक बटा तीन आप काट के देख लीजिएगा, बीस हजार के लगभग एक कैंडिडेट ऐसे बताए जा रहे हैं जो एवरेज होने वाले। क्या अब उनको आगे एसएससी में मौका मिलेगा? जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल नहीं मिलने वाला है। तो उन सबको मेडिकल फिट कैंडिडेट है जो लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं उन सभी को यहाँ पर पैरामिलिट्री फोर्सेज में भर्ती होने का मौका है वो सरकार की तरफ से दिया जाना चाहिए। बारह नवंबर आप जरूर याद रखिएगा, राजघाट वहां पर एक शांति कुंज किया जाएगा SSC GD constable भर्ती 2018 को लेकर सभी मेडिकल फिट कैंडिडेटों को भर्ती करने के लिए जिनके अच्छे नंबर है वो भी आप जरूर जाइएगा, क्योंकि अगर वैकेंसी बढ़ती है तो आपको भी अपनी इच्छा के अनुसार आपकी प्रेफरेंस के अनुसार एक अच्छी पोस्ट मिल जाएगी, पोस्ट प्रेफरेंस का मौका भी आपको मिल सकता है। बारह नवंबर को ये राजघाट पर एक शांति कुंज किया जाएगा। ये बड़ा ऐलान है सभी अभ्यर्थियों तो इस वीडियो को आप जरूर शेयर कर दीजिएगा, SSC GD से रिलेटेड ग्रुप्स है उनमें आप जरूर शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी अभ्यर्थी बारह नवंबर को ज़्यादा से ज़्यादा वहां पर पहुंचे और इस जो अभियान है उसको यहाँ पर अंतिम रूप दे और आपकी वैकेंसी को इंक्रीज करवाया जा सके और सभी मेडिकल फिट कैंडिडेटों को भर्ती होने का भी एक बड़ा मौका मिल जाए।
यहाँ पर आप देख सकते हो हिंदुस्तान लाइव न्यूज़पेपर में भी न्यूज़ पब्लिश हुई थी जिसमें बताया गया था कि चौपन हज़ार जवानों की भर्ती, लेकिन प्रक्रिया दो साल से अटकी पड़ी है। साठ हज़ार पदों पर यह प्रक्रिया होनी थी, लेकिन अभी लंबा समय यहाँ पर हो चुका है, दो से ढाई साल हो चुका है, फिर भी भर्ती प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाई है। अगर जनवरी तक आपका जनवरी तक आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट नहीं आ पाती है तो फिर से जनवरी में आपका, फरवरी में सॉरी फरवरी के लगभग आपका मेडिकल शुरू हुआ था और मेडिकल की ये कंडीशंस रखी जाती है कि एक साल मेडिकल होने के बाद एक साल के अंदर अंदर भर्ती प्रक्रिया पूरी होने के बाद में ट्रेनिंग के लिए ज्वाइन, भर्ती के लिए सेना ज्वाइन करनी होती है। अगर वो ज्वाइन नहीं कर पाता एक साल के अंदर अंदर तो फिर से उनका पूरा मेडिकल वापस कराया जाता है। अगर ऐसा कुछ होता है तो फिर भर्ती आपकी और ज़्यादा लंबी चली जाएगी। तो इन सबको देखते हुए मेडिकल फिट कैंडिडेट जितने भी कैंडिडेट है, लगभग पिचासी हज़ार के लगभग बताया जा रहा है, आंकड़े भी कंफर्म नहीं है, लेकिन यहाँ पर रणवीर सिंह जी के द्वारा ही ट्वीट किया गया कि पिचासी हज़ार के लगभग कैंडिडेट होंगे इसे जो मेडिकली फिट है, और सभी मेडिकली फिट कैंडिडेटों को यहाँ पर सेलेक्ट किया जाना चाहिए, वैकेंसी को इंक्रीज किया जाना चाहिए, तभी सेलेक्ट हो पाएंगे सभी मेडिकल फिट अगर वैकेंसी इंक्रीज की जाती है तो। साथ में वेटिंग लिस्ट का क्राइटेरिया भी रखा जाना चाहिए ताकि सभी अभ्यर्थियों को इसका मौका मिल सके। ये भी एक अच्छी और उनकी पहल के बाद में पीएमओ को भी एक चिट्ठी लिखी गई है, गृह मंत्रालय को भी एक चिट्ठी लिखी गई है, क्या उनका रिप्लाई आएगा, ये सब जानकारी यहाँ पर आप देख सकते हो। जो पीएमओ के पीएमओ को चिट्ठी देने के लिए रणवीर सिंह जी जा रहे हैं, जो पैरामिलिट्री फोर्सेज है उनकी यहाँ पर आवाज़ बुलंद करते हैं। वही उन्होंने कहा है कि voice of lakhs of families, लाखों लोगों की आवाज़ उठाने का काम करते हैं पैरामिलिट्री फोर्सेज। उन्होंने लिखा है कि मान माननीय ये आम चिट्ठी नहीं है, इसमें साठ हजार युवाओं की इबादत लिखी गई है। जब उन्होंने पीएमओ को एक चिट्ठी लिखी थी उनमें ये बड़ी चीज़ें उन्होंने दर्शाई थी, जिसमें लिखा गया था कि माननीय ये आम चिट्ठी नहीं है, इसमें साठ हजार युवाओं की इबादत लिखी गई है। उन युवाओं के भविष्य का सवाल है जो आने वाले कल देश की सुरक्षा व्यवस्था में एक महत्वपूर्ण रोल निभाएंगे। उम्मीद है कि दिवाली के मौके पर सीटें बढ़ाकर नियुक्ति पत्र जारी करे सरकार। उनका कहना है कि दीपावली पर यह बड़ा तोहफा इतने लंबे इंतजार करने वाले सभी अभ्यर्थियों को मिलना चाहिए। आपकी वैकेंसी इंक्रीज करके दीपावली तक सभी अभ्यर्थियों को ज्वाइनिंग भी दे दी जानी चाहिए। ऐसा सब कुछ उन्होंने जो चिट्ठी लिखी है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, पीएमओ को, उसमें ये सारी चीजें मेंशन की गई। इसके साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हो SSC GD constable 2018 come join peaceful protest from Rajghat to Rashtrapati Bhavan on 12 नवंबर। इन्होंने कहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट है तो एक शांतिपूर्ण यहाँ पर प्रोटेस्ट किया जाएगा, एसएससी जीडी का शांतिपूर्ण एक प्रोटेस्ट किया जाएगा जो यहाँ पर राजघाट से शुरू होगा और राष्ट्रपति भवन पर राष्ट्रपति भवन पर 12 नवंबर तक होने वाला है। उसके साथ ही दोस्तों बहुत खूब जानकारी जानकारों की अर्धसैनिकों को एक्समैन दर्जा देने हेतु भी जो एक्स सर्विसमैन है उनके भी उनकी भी लड़ाई ये लड़ते जा रहे हैं लगातार कि उनका मानना है कि सभी एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट है उनको भी यहाँ पर अर्ध सैनिक की तरह, इंडियन आर्मी की तरह यहाँ पर पेंशन सुविधा मिलनी चाहिए, एक्स सर्विसमैन कोटा मिलना चाहिए, क्योंकि वो भी लगातार यहाँ पर ड्यूटी कर रहे हैं। इन सबको यहाँ पर इन सभी की मांगे हैं वो इनके द्वारा लगातार उठाई जा रही है। अगर दोस्तों आप भी SSC GD constable 2018 के अभ्यर्थी हो तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी अभ्यर्थियों तक ये महत्वपूर्ण अपडेट पहुंच जाए। जी हाँ दोस्तों, सभी अभ्यर्थियों तक ये महत्वपूर्ण अपडेट पहुंच जाए ताकि सभी जो कैंडिडेट है, जो मेडिकली फिट कैंडिडेट है, जो सारे यहाँ पर राजघाट पर एकत्रित हो चुके और शांतिपूर्ण राष्ट्रपति भवन तक एक कुछ किया जाएगा जिसमें सभी मांगे रखी जाएगी। SSC GD constable भर्ती 2018 को लेकर सभी मेडिकल कैंडिडेटों को ज्वाइनिंग दी जाए, दीपावली से पहले पहले vacancy Increase करके सभी को नियुक्ति पत्र दिया जाए, वेटिंग लिस्ट का क्राइटेरिया रखा जाए, ये सभी मांगे हैं ये उनके द्वारा रखी गई है। तो वो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर जरूर कीजिएगा, तभी आपकी आवाज़ है वो पीएमओ तक और गृह मंत्रालय तक पहुंच पाएगी। सभी एसएससी जीडी ग्रुप्स में आप इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा। 12 नवंबर याद रखें, सभी SSC GD candidate को वहां पर पहुंचना है। तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी जानकारी। जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ में महत्वपूर्ण जानकारी अपने दोस्तों के पास में भी आप जरूर शेयर करें। आशा करता हूं दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।